आप सभी को मेरा नमस्कार और स्वागत है आप सभी का SWAD KIKHUSBU में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ arbi ke patte और काले चने से बनने वाली दो बहुत ही डिलीशियस सुपर टेस्टी रेसिपी। एक सब्जी की रेसिपी है और एक साथ ही स्नैक्स। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले arbi ke patte ki sabji बनाएंगे। तो इसके लिए हमें अरबी के पत्ते को इस तरह से कट कर लेना है, बिल्कुल जैसे हम बारीक कट करते हैं ना पालक को, इस तरह इस तरह से सारे अरबी के पत्ते को हम कट कर लेंगे। अब काले चने को मैंने बनाने से तीन चार घंटे पहले सोक करके रख दिया था। तो अब ये फूले हुए काले चने हैं एक कटोरी। इसको हम ग्राइंडिंग जार में थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको गाढ़ा पेस्ट बना लेंगे। इस तरह से हमें इसे पीसना है। उसके बाद हम अरबी के पत्ते जो हमने कट करके रखे थे उसको एक बॉल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और उसके अंदर ऐड करेंगे दो चम्मच कॉर्नफ्लावर। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर ना हो तो आप चावल का आटा या फिर सूजी भी डाल सकते हैं। और इसके अंदर डालेंगे हम इमली का पल्प। इमली का पल्प डालने से क्या होता है कि कभी भी आपके गले में खराश नहीं होती। अगर इमली का पल्प ना हो तो आप लेमन जूस भी डाल सकते हैं। फिर हम इसके अंदर ऐड करेंगे हल्दी पाउडर थोड़ा सा, थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार, और इनको अच्छे से मिला लेंगे। उसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे काले चने का जो हमने पेस्ट तैयार करके रखा था उसको ऐड करेंगे। उसके बाद इन सबको अच्छे से मिक्सचर में मिला लेंगे। फिर हम ऐड करेंगे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट। मैंने फ्रेंड्स इनको कूट करके डाला, इससे बहुत ही अच्छा फ्रेश फ्लेवर आता है। तो आधा चम्मच डाला था, मिक्स करके रख लिया है। अब चलते हैं हम अपनी सब्ज़ी बनाते हैं। तो सब्ज़ी में सबसे पहले दो बड़ा चम्मच तेल डालेंगे। फ़ोरन में डालेंगे एक चम्मच जीरा, आधा चम्मच काली मिर्च, एक लाल मिर्च, वन फोर चम्मच हींग और एक तेज पत्ता डाल के अच्छे से जब ये चटक जाएगा सारा, तब हम डालेंगे इसके अंदर कुटे हुए अदरक, लहसुन और हरी मिर्च एक बड़े चम्मच। इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, तो आप कूट करके डालिएगा। फिर हम अच्छा सा जब उसमें गोल्डन कलर आ जाएगा तो ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ प्याज, अच्छे से मिक्स करेंगे। साथ ही डाल देंगे एक चम्मच नमक। नमक स्वाद के अनुसार डालें और नमक हमें कई बार ऐड करना है, इसलिए हमें थोड़ा सा कम ही डालें। फिर हम ऐड करेंगे इसमें कश्मीरी लाल मिर्च, लाल मिर्च पाउडर आधा चम्मच, हल्दी पाउडर वन फोर चम्मच, एक चम्मच धनिया पाउडर। अच्छे से मिला लेंगे। ऑयल सेपरेट होने लगेगा तो हम इसमें अपने बारीक कटे हुए दो टमाटर ऐड करेंगे। दो बड़े प्याज लिए हैं, दो ही बड़े टमाटर लिए हैं। उसके बाद इन सब मसालों को हमें अच्छे से पकाना है ऑयल सेपरेट होने तक। तो मसाले जले ना, इसलिए मैंने यहाँ पे एक बड़ा चम्मच पानी ऐड किया है। अब इन सब मसालों को अच्छे से पकने देंगे। अब हम ऐड करेंगे गरम मसाला पाउडर वन फोर चम्मच और इनको अच्छे से मिला लेंगे। मसालों को हमें तब तक भुनना है जब तक कि इसमें से ऑयल सेपरेट ना होने लग जाए। और ये भुनने में लगभग पाँच से छः मिनट लेंगे। इनको लो टू मीडियम फ्लेम पर ही भुनना है। अब आप देख सकते हैं कि मसाले हमारे भुन चुके हैं। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे दो ग्लास पानी।
उसके बाद ऐड करेंगे कोई भी एक जाली जैसा हो, मेरे पास ये था जाली वाला बर्तन। तो इसके बाद इसको ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और जो हमने अरबी के पत्ते और काले चने का पेस्ट तैयार करके रखा था उसको इस तरह से छोटी छोटी बड़ियों के शेप में बना करके ऊपर रखते जाएंगे। जितनी हमारी बड़ियाँ आ सकती उतनी हम इस पर रख देंगे। उसके बाद एक ढक्कन से इसको कवर कर देंगे और भाप से इसको पकने देंगे। इससे होगा क्या कि आपका टाइम भी बचेगा, साथ ही आपने जो बड़ियाँ बनाई हैं वो आपकी भाप में पकेंगी। तो इसको बनने में कम से कम दस मिनट का समय लगेगा, बिल्कुल लो फ्लेम पर पकने में, भाप से पकने में। तो दस मिनट के बाद आप नाइफ़ से इस तरह से चेक कर लीजिए। अगर आपका नाइफ़ क्लियर बाहर निकल रहा है मीन्स आपकी बड़ियाँ सारी सिज गई हैं, यानी कि पक चुकी हैं। तो अब इस तरह से आप एक बार पलट के देख लीजिए, अगर आसानी से निकल जा रही हैं मीन्स आपकी बड़ियाँ पक गई हैं। अब हम अपनी जाली को बाहर निकाल लेंगे और एक एक करके सारी बड़ियों को अपनी ग्रेवी में ऐड करेंगे। तो पहले एक बार ग्रेवी चेक कर लेते हैं। ग्रेवी भी हमारी अच्छे से पक गई है, देखिए। तो अब हम अपनी सारी बड़ियों को इसके अंदर डाल देंगे और गैस का फ्लेम हमारा लो है, इसको लो फ्लेम पर ही हमें पकाना है। फिर से हम एक बार इसको कवर कर देंगे और पाँच मिनट के लिए इन बड़ियों को पकने देंगे ताकि जो ग्रेवी का जो टेस्ट है वो बड़ियों के अंदर चला जाए। पाँच मिनट के बाद इसका ढक्कन हटाएंगे। अब आप देख सकते हैं कि हमारी सब्ज़ी बनके बिल्कुल तैयार है। ग्रेवी भी अच्छे से गाढ़ी हो चुकी है, ज़्यादा इसको गाढ़ा नहीं करना है। अब हम कसूरी मेथी डालेंगे इसके अंदर और इसको सर्व कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। इसको हमने डीप फ्राई नहीं किया है अपनी बड़ियों को, आप चाहें तो इसको डीप फ्राई करके भी बना सकते हैं। अब मैं आपको बड़ियाँ तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए, ग्रेवी में जाने के बाद भी बड़ियाँ टूटती नहीं हैं, ना ही बिखरती हैं। ये वैसी की वैसी ही बनी रहती हैं और ये सॉफ्ट हैं। अब चलते हैं अपनी दूसरी रेसिपी बनाते हैं। तो एक पैन में ऑयल डालेंगे और जो हमने बैटर बना के रखा था ना काले चने और अरबी के पत्तों का, इस तरह से उन्हें पतला पतला फैला लेंगे ऑयल के अंदर और एक तरफ से जब अच्छे सिक जाएगा तो हम इसको पलट लेंगे। तो इस तरह से दोनों तरफ से अलट पलट करके अच्छा सा क्रिस्पी होने तक हमें इन टिक्कियों को सेकना है। तो आप देख सकते हैं काले चने और अरबी के पत्ते की टिक्की बनकर के तैयार है। इसको आप केचप के साथ या फिर मनचाही चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। तो ये फ्रेंड्स दोनों ही रेसिपी बहुत ही टेस्टी है। आप एक साथ दो रेसिपी बना सकते हैं। आप इवनिंग के लिए स्नैक्स और रात के डिनर के लिए सब्जी बना सकते हैं। तो इन दोनों ही रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए। अब मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये टिक्कियाँ कितनी क्रिस्पी हैं और बहुत ही डिलीशियस है फ्रेंड्स, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। ये फुल पैसा वसूल रेसिपी है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।